तीस लाख रुपए का जो फर्क है वो जस्टिफाई होता है, नहीं होता है तो कंपनी ये सोच के बना ही नहीं रही कि भाई इस गाड़ी से offroad किया जाएगा। thar जो फाइव डोर है वो इसका मुकाबला करेगी। पचास लाख रुपए अगर आप खर्च रहे हो और आपको इस तरह की गाड़ी मिल रही है, उस गाड़ी को भी देखा आपने और इस गाड़ी को भी देखा, अब आप खुद फील करो।
ये बोलते हैं जी बड़ी बड़ी ऑफ रोडिंग है ये वो है मगर नहीं ले तो लोगे मगर लाइबिलिटी बना लोगे।
Hello everyone, good afternoon and welcome back to the channel. तो भाई साहब पीछे आप गाड़ियां देख के आज की वीडियो के बारे में समझ चुके होंगे। जो दो गाड़ियां आज हमारे सामने हैं वो आप देख सकते हैं, दोनों ही अपनी सेगमेंट की दमदार गाड़ियां हैं। आज इनका एक comparison होगा, प्लस ओनरशिप रिव्यू भी होगा और क्या डिफरेंसेस है। मजा आने वाला है आपको पूरी वीडियो में, तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। हालांकि comparison इन दो गाड़ियों का है, बट इनके पीछे ही आपको एक गाड़ी और दिख रही है। इंडियन मार्केट में जैसे अब हम बिग SUVs की बात कर लें तो फॉर्च्यूनर का राइवल पहले हम किस गाड़ी को मानते थे? एंडेवर को हम कह लेते थे, अब एंडेवर मार्केट में है नहीं, ग्लॉस्टर उतना कभी मार्केट में आ नहीं पा रही। तो फिर बंदा जब सोचता है कि भाई साहब पचास लाख रुपए अगर आपको इस गाड़ी पे खर्च करने हैं और आपको ये क्या फील देती है, क्या प्रेजेंस देती है, तो वहीं थोड़ा सा ऊपर आप जाएंगे, थोड़ा जाएंगे कि ज़्यादा जाएंगे वो आपको बताएंगे। तो अगर हम comparison की बात करें, because market में अगर किसी को भी कोई भी गाड़ी चाहिए, आप बड़े सेगमेंट की गाड़ी देखते हो तो लोगों की मोस्टली प्रेफरेंस जो है वो रहती है फॉर्च्यूनर। लेकिन वहीं हम इस गाड़ी की बात कर लें, हालांकि कहा जाता है कि फाइव डोर thar आएगी वो इसको रिप्लेस कर देगी, wrangler में वो बात नहीं है, बट ये गाड़ी भी आपको मार्केट में अच्छे खासे नंबर में आपको देखने को मिलती है। ऐसा नहीं है कि आप मार्केट में चल रहे हो और ये गाड़ी बिल्कुल दिखती नहीं है। अच्छा खासा इसका भी सेल का नंबर जो है आज की डेट में बन चुका है, चाहे वो रूबिकॉन हो या अनलिमिटेड हो। वहीं हम प्राइस टैग की बात कर लें तो ये गाड़ी लगभग लगभग आपको पचास लाख के आसपास पड़ेगी, जो ये फॉर्च्यूनर का मॉडल है। हालांकि इसके ऊपर एक लेजेंडर वाला मॉडल आता है जो लगभग 55 तक जाएगा, और उसके ऊपर एक जीआर वाला भी आता है जो लगभग 60 लाख तक जाएगा, और हालांकि उसमें कोई फ़र्क नहीं है। तो अगर हम यहाँ पे जीआर को भी रख देते हैं तो वो गाड़ी 60 लाख की हो जाएगी, वहीं ये गाड़ी होगी 80 लाख रुपए की। तो यही हम बात कर लें कि क्या तीस लाख रुपए का जो फ़र्क है वो इन दोनों गाड़ियों को जस्टिफाई होता है नहीं होता है। फिलहाल का जो हमारा रिव्यू रहने वाला है, comparison रहने वाला है, वो रहने वाला है कुछ स्पेक्स के हिसाब से ही, डिज़ाइन के हिसाब से ही। और दूसरा जो, क्योंकि फोर बाय फोर गाड़ियाँ हैं, जो दूसरा हमारा comparison बनता है वो बनता है ऑब्वियसली offroad का, बट फिलहाल हमारे पास ऑफ रोडिंग वाली लोकेशन नहीं है। तो सबसे पहले आ जाते हैं गाड़ी की लुक्स लुक्स पे। तो इसकी लुक्स पे अगर हम आ जाएं तो ठीक है, बेसिक सी लुक है, मतलब ठीक है, फॉर्च्यूनर का डिज़ाइन बहुत ही लोगों को पसंद है, मार्केट में चलती गाड़ी है। बट हम एलिमेंट्स की बात कर लें तो ठीक है, आपको हेडलाइट मिल गया, प्रोजेक्टर मिल गया, आगे डीआरएल आ गया, फॉग लैम्प भी आ गया, ग्रिल भी आ गई, ठीक है, कुछ इस तरह का एसयूवी टाइप डिजाइन है। वहीं हम इसकी बात कर लें, अभी कुछ बहुत ज़्यादा अपडेट इसमें भी नहीं की गई है। लाइट्स आपको आ गई, ग्रिल, उसके बाद बम्पर जो है वो ऑफ रोडिंग के हिसाब से बनाया गया है, प्लस यहाँ पे आपको इंडिकेटर वगैरह की प्लेसमेंट मिल जाती है। प्लस गाड़ी offroad है तो यहाँ पे आप इसका बॉनेट देखेंगे तो वो आपको थोड़ा सा उस टाइप में लगता है जिसपे यहाँ पे आपको जो है वेंट्स मिल जाते हैं इंजन को कूल रखने के लिए, और बॉनेट जो है वो चौड़ा भी है, डिज़ाइन थोड़ा सा ज़्यादा अपीलिंग लगता है इसका।
दोनों गाड़ियाँ रोड पे चल रही है, जिस किसी बंदे को अगर दोनों गाड़ियों की नॉलेज नहीं है कि भाई क्या फ़र्क है तो सब लोग इस गाड़ी को ही पसंद करेंगे। डिज़ाइन वाइज ये थोड़ा सा ज़्यादा अपीलिंग लगती है। वहीं हम कंपनी की दोनों गाड़ियाँ जो है एकदम स्टॉक फॉर्म में है तो बात कर लें कंपनी की तरफ़ से हमें टायर जो है वो इस गाड़ी में मिल जाता है एम टी टायर, ठीक है। ये देखो मड टेरेन जो है टायर हमें मिल रहा है बी एफ़ गुडरिच की तरफ़ से। वहीं इस गाड़ी की बात कर लें तो इसमें हमें ये मिल रहा है ड्यूलर एच टी, ठीक है, जो कि मतलब अच्छी टायर है तो कंपनी ये सोच के बना ही नहीं रही कि भाई इस गाड़ी से offroad किया जाएगा, कंपनी इसको रोड पे चलाने के हिसाब से ही बना रही है। उसके बाद अगर हम बात कर लें गाड़ी के इंजन की तो ये गाड़ी जो है ये हमारी आती है 2800 इंजन के साथ, और हॉर्स पावर की बात कर लें तो 201 हॉर्स पावर इसकी है, और न्यूटन मीटर टॉर्क की हम बात कर लें तो वो है लगभग 500 न्यूटन मीटर टॉर्क। वहीं हम इस गाड़ी की बात कर लें तो ये इंडिया में, वैसे फॉरेन में तो ये we six भी आती है, we eight भी आती है, लेकिन इंडिया में हमारे पास हनॉम्स में ये गाड़ी पास नहीं होती और ये इंडिया में आती है टू लीटर इंजन के साथ। बट वहीं हम इसकी बी एच पी की बात कर लें तो वो लगभग आती है टू सिक्सटी फोर के आसपास, और टॉर्क जो है वो इसका रहता है 400, ठीक है। बाकी डिज़ाइन की अगर हम बात कर लें तो फ्रंट फ्रंट से कुछ इस तरह का डिज़ाइन है, वहीं साइड से हम बात कर लें तो दोनों गाड़ियां जो हैं वो फाइव डोर ऑप्शन के साथ हमारे पास अवेलेबल हैं। बाकी एलॉयज़ की बात कर लें तो अच्छा डिज़ाइन है, ठीक है। फोर बाय फोर के जो एलॉयज़ आते हैं वो मुझे अच्छे लगते हैं। इसमें एक फोर बाय टू मॉडल भी आता है, उसके जो एलॉयज़ हैं वो पर्टिकुलरली मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आते, ये वाले अच्छे हैं। वहीं हम इसकी बात कर लें तो हाँ भाई आते तो इस गाड़ी में भी एलॉय व्हील्स ही हैं, बट डुअल टोन के साथ आते हैं, ठीक है ना। ये फिनिश भी आ गई प्लस ब्लैक की फिनिश भी आ गई। वहीं ये गाड़ी जो है इसमें सिंगल टोन ही है, लेजेंडर में हमारे पास डुअल टोन का ऑप्शन हमें मिल जाता है। ये तो रही कुछ बाहर बाहर की बात। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और एक बार दिखाते हैं कि आपको अंदर से हमें क्या क्या कुछ फीचर से मिलने वाले हैं। तो जैसे ही आप डोर खोलते हो, हाँ भाई बढ़िया है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक सीट आपको यहीं पर मिल रही है, लेदर सीट्स आपको साथ में मिल जाएंगी और ऑटोमेटिक ऑप्शन है हमारे पास गाड़ी में, तो पुश स्टार्ट बटन, ठीक है। काफ़ी कुछ बेसिक सा ही है, ऐसा नहीं है कि अंदर बैठ के आपको लगेगा कि हाँ भाई कुछ बड़ा ही आपने अलग सा फील कर लिया है, बड़ी अलग सी गाड़ी में आ गए हो। बेसिक बेसिक सा लगेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम है, एसी वगैरह कंट्रोल आ गए, कुछ यहाँ पे वेंटिलेटेड सीट्स का हमें ऑप्शन है, एक अच्छी चीज़ है। बाकी कुछ फोर बाय फोर का यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से आ गया, ठीक है। और अगर ऐसे बात कर लें तो स्टेयरिंग्स पे चलो कंट्रोल वगैरह आ गए, क्रूज कंट्रोल यहाँ पे आ गया, और बाकी सनरूफ वगैरह हमें कुछ भी नहीं मिलता है गाड़ी में। बहुत ज़्यादा कुछ वैसा फील आपको पचास लाख रुपए अगर आप खर्च रहे हो और आपको इस तरह की गाड़ी मिल रही है तो ऐसा फीचर लोडेड में तो कोई ज़्यादा है नहीं है। लेकिन इस गाड़ी का जो बोलता है वो है इसका नाम, पता नहीं क्या है, लेकिन फॉर्च्यूनर की रीसेल हम कह लें, मतलब मार्केट में बहुत इस चीज़ पे क्वेश्चन होता है, बहुत इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि फीचर नहीं है इस गाड़ी में, बट इस गाड़ी की सेल्स में कोई गिरावट नहीं आती, ठीक है, रीसेल में कोई दिक्कत नहीं आती और लोग मतलब इसको पसंद करते हैं। फीचर है नहीं है, बस जस्ट वो टोयोटा की रिलायबिलिटी है, टोयोटा है, फॉर्च्यूनर है, दबदबा है, ठीक है, भोकाल है, तो उस वजह से ये गाड़ी जो है बिकती है। बाकी गर्मी से आप देख रहे हैं पसीने से बहुत ही बुरा हाल है। जो इंस्ट्रूमेंट कंसोल है हमारा वो भी बेसिक सा ही है। गाड़ी में हमें एक ऑप्शन है कि वो है सेवन सीटर है, जो कि अगर हम comparison करने वाले हैं जिस गाड़ी के साथ, वो शायद हमें सेवन सीटर ऑप्शन में ना मिले। यहाँ पे भी आप कुछ इसमें जो मोड्स वगैरह है वो यहाँ पे भी देख सकते हो, ठीक है। डिफ लॉक आपको यहाँ पे मिल जाता है। भाई ऐसा नहीं है कि एच डी टायर दिए हैं तो ऑफ रोडिंग का मन नहीं है, भाई जिसने ऑफ रोडिंग करनी है कंपनी कहती है आप अपने टायर वायर चेंज करवाओ, क्योंकि डिफ लॉक अगर दिया हुआ है, डिफ लॉक जो है वो स्पेशली ऑफ रोडिंग के लिए ही क्या काम में आता है। तो अगर ये दिया हुआ है तो कंपनी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत इंटेंशन ये भी रही है कि भाई हाँ ठीक है, हम अपनी तरफ से मेजर मेजर चीज़ें कर दे रहे हैं, छोटी मोटी चीज़ों में हम कॉस्ट कटिंग कर लेते हैं, अगर आपको ज़रूरत होगी तो आप अपने हिसाब से डलवा लेना। क्योंकि मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि फॉर्चूनर जैसी गाड़ी में इतनी बड़ी फोर बाई फोर, हालांकि फोर बाई टू में मैं नहीं कहता कि आपको एटी टायर की जरूरत है, but at least four by four गाड़ी में कंपनी को एटी टायर देने चाहिए। इस गाड़ी का तो हो गया, बाकी चलो ठीक है, पावर विंडोज वगैरह ये तो सारे बेसिक फीचर है। आज आपको आठ लाख रुपए की गाड़ी भी लोगे तो उसमें भी ये सब तो मिलता ही है। ये जो लोगो है ना, इसका बहुत बड़ा टैग है, और क्योंकि इकलौती गाड़ी है भाई साहब, इस टाइम कोई है ही नहीं comparison में, क्योंकि अगर comparison में हम आज जो गाड़ी लाए भी हैं वो भी इसे तीस लाख रुपए महंगी है ना यार, तीस लाख रुपए, थर्टी लाख इज अ अमाउंट. और सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये जो दोनों गाड़ियां हैं ये एक ही ओनर की हैं। तो पहले मैं आपको अपना comparison दिखा लेता हूँ, उसके बाद हम ओनर से जान लेते हैं कि भाई साहब उनको कौन सी गाड़ी ज्यादा पसंद है, क्यों पसंद है, वो सारी चीजें जानेंगे। बहुत सारे रिव्यूज मेरी वीडियो में पहले भी देखे होंगे, ऐसा नहीं है कि पहली बार मैं आपको फॉर्च्यूनर दिखा रहा हूँ। गर्मी क्या है कि ज़्यादा है, गर्मी की वजह से फ़ोन हो जा रहा है ओवर हीट, तो इसलिए जल्दी जल्दी से चीज़ें जो मेन मेन है वो आपको दिखाते हैं। पीछे की बात कर लें तो हाँ भाई, गाड़ी हमारे पास आ जाती है हाइड्रोलिक बूट के साथ, ठीक है। स्पेस पीछे पर हम बात कर लें, सेवन सीटर गाड़ी है तो स्पेस हमें बहुत ज़्यादा तो नहीं मिलेगा, बट हाँ सेवन सीटर ज़रूर है और पीछे बच्चे ही बैठ सकते हैं, एडल्ट तो नहीं बैठ सकते, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इस गाड़ी के साथ इसका comparison होने वाला है। अब आ जाते हैं हमारी मेन गाड़ी पे। मेन गाड़ी पे अस्सी लाख रुपए की ऑफ रोडिंग गाड़ी है, और कहते हैं कि thar जो फाइव डोर है वो इसका मुकाबला करेगी। हालांकि फाइव डोर कितने की भी आएगी, लेकिन यार अस्सी लाख और बीस पच्चीस लाख रुपए में बहुत फर्क होता है। वो comparison तो हम तभी कर पाएंगे, बट फिलहाल आपको मैं बताता हूँ कि भाई साहब अस्सी लाख रुपए के पैकेज में आपको क्या क्या मिलने वाला है। ब्लैक कलर में हो तो भाई साहब गाड़ी को तो लग जाते हैं चार चांद। इसमें हमारे पास दो ऑप्शन आ जाते हैं, एक आता है अनलिमिटेड और एक आता है रूबिकॉन। जो बेसिकली रूबिकॉन है ये स्पेशली बनाया गया है ऑफ रोडिंग के पॉइंट से ही, ठीक है, क्योंकि इसमें एम्प्टी टायर तो चलो बाहर बाहर है ही है। ये जो आप देख रहे हो ना जीप का ट्रेल रेटेड, जिस भी गाड़ी पे ट्रेल रेटेड का बैच जो है वो जीप में लगा हो, दैट मीन्स कि उसमें कंपनी ने ही उसमें कुछ वैसे फीचर्स दे रखे हैं जो उसको ऑफ रोडिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से, और इस गाड़ी में क्या है कि कुछ एसेसरीज भी लगी हुई हैं जो कि आप यहाँ से देख सकते हो। तो सबसे पहले तो मुझे डिप्लॉयबल फुटस्टेप काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है, और ये जो है ये कंपनी की एसेसरीज में ही आया गया है, ये आफ्टर मार्केट नहीं है। दैट मीन्स कि इससे कोई भी वारंटी वगैरह वॉइड नहीं हो रही है। बिल्ड काफ़ी अच्छी है और ऊपर अगर हम चढ़ भी जा रहे हैं तो आई थिंक कोई भी दिक्कत कहीं पे भी नहीं है। तो जैसे ही हम गाड़ी के अंदर घुसते हैं तो भाई साहब आप उस गाड़ी को भी देखा आपने और इस गाड़ी को भी देखा, अब आप खुद फील करो। जैसे ही हम इस गाड़ी में आते हैं तो आपको लगता है हाँ भाई ये कार जो है ये किसी नॉर्मल गाड़ी से अलग है। हालांकि प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा आपको। कि यहीं पे हम बात कर रहे हैं तो इसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक वगैरह नहीं कुछ नहीं मिलने वाला है, ठीक है ना, क्योंकि ये गाड़ी पानी में भी जा सकती है, कुछ भी हो सकता है, तो इलेक्ट्रॉनिक वगैरह ख़राब होने का रिस्क होता है, तो इसलिए कंपनी ने इसको इलेक्ट्रॉनिक सीट्स जो है वो नहीं दी हुई हैं, ठीक है। और वहीं हम अंदर अगर आ जाते हैं तो गाइज अब यहाँ से देखो, पहले सीट को थोड़ा पीछे कर लेता हूँ और अब यहाँ से देखो, आ रहा है फील नहीं लग रहा है ना कि किसी अलग सी चीज़ में बैठे हुए हैं, कुछ अलग बवाल सी चीज़ में हम बैठे हुए हैं। तो काफ़ी ज़्यादा चीज़, एक तो जो इसका डुअल टोन है ये काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लगता है। यहाँ पे इसका लॉक अनलॉक का जो है वो सिस्टम है, मिरर्स का यहाँ पे दिया गया है, लेकिन पावर विंडोज़ जो है वो यहाँ पे नहीं दी गई हैं। पावर विंडोज़ आपको दी गई होती हैं बीच में, बिकॉज इसके जो डोर हैं ये डिटैचेबल हैं और प्लस ऑफ रोडिंग में अगर ये गाड़ी बीच में जा रही है तो पावर विंडो में भी शायद इशू वगैरह आता है, जैसे हमारी thar में बीच में दिए जाते हैं, Jimny में भी आगे दिए जाते हैं। यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप का ऑप्शन दिख रहा है। गाड़ी ऑन रहेगी तो आपको आवाज़ आती रहेगी, इसलिए गाड़ी हमने बंद कर दी है। ये शायद डोर खुला है तो इसलिए आवाज़ आ रही है। काफ़ी सारे फीचर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। वहीं पे हम नीचे वाली देखें तो यहाँ पे हमें मिल गया, अरे बंद हो जा तू, तो तो वहीं पे हम नीचे देख लें, यहाँ पे एसी वगैरह कंट्रोल आ गया, ट्रैक्शन वगैरह सब कुछ आ गया, पावर विंडोज़ के कंट्रोल यहाँ पे आ गए। मीडिया में क्या है हमारे पास, अच्छा ये देखो कितना सही लग रहा है। छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिटेल ऐड करती हैं। और उसका ऑप्शन है हमारे पास, सी टाइप का ऑप्शन भी है। और वहीं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भाई साहब, ट्रेल रेटेड ये गाड़ी है, तो इसमें आपको मिल रहे हैं डिफलॉक। जैसे फॉर्चुनर में आपने देखा ना एक डिफलॉक था, यहाँ पे उसका ऑप्शन मिल रहा था, इसमें आपको मिल जाते हैं दो डिफलॉक, फ्रंट भी और रियर भी, ठीक है। और उसके बाद वहीं पर यहाँ पे एक चीज़ आपको और मिल रही है, वो है स्वे बार। तो स्वे बार बेसिकली एक रॉड आती है फ्रंट में, जिससे क्या है कि गाड़ी रोड पे चलाना, जब आपने हाईवे पे चलानी है तो वो कनेक्टेड होनी चाहिए ताकि आपकी स्टेबिलिटी बनी रहे, और वहीं अपने ऑफ रोडिंग पे जाना है तो उसको डिस्कनेक्ट कर दो ताकि आर्टिकुलेशन जो है वो बढ़ जाए। ये रहता है स्वे बार का। तो यही कुछ फर्क है। बाकी इसका ऑटोमेटिक देख लें तो अच्छा है, सीधा इसी तरह से आ जाएगा, उसकी तरह से आपको वो कंगा नहीं घुमाना पड़ेगा, जिगजैग नहीं करना पड़ेगा। और उसके बाद फोर बाय फोर का इलेक्ट्रॉनिक नहीं है, मैनुअल ही आता है। ऑप्शन कुछ इस तरह से हैं, four H auto, four H part time and four low. बाकी चीज़ों की बात कर लें तो अंदर बैठे काफ़ी अच्छा सा लग रहा है और पूरी गाड़ी जो है वो खुल जाती है। इसका छत जो है वो आपको इस तरह से मिलता है। बेसिकली जो मैं भी अभी फील कर पा रहा हूँ, हालांकि जब मैं आया था तो मैंने सोचा था कि शायद comparison बन जाता है, but now I am feeling कि इन दोनों गाड़ियों का शायद कोई भी comparison है ही नहीं। ये कि दोनों गाड़ियाँ एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट हैं हर एक एस्पेक्ट में। देखने में ये ज़्यादा अपीलिंग चाहे लगता ही है, बट इसमें भी ऐसा नहीं है कि फीचर्स के मामले में कोई बहुत ही ज़्यादा, बट डिज़ाइन वाइज ये थोड़ा ज़्यादा अपीलिंग है। हालांकि इसमें देखो आपको वो कूलिंग बॉक्स वगैरह नहीं मिलता जो हमें फॉर्चूनर में मिल रहा था, और सिंपल बेसिक सा है, थोड़ा रफ एंड टफ लुक है, बट आपको कौन सी वाली अच्छी लग रही है फॉर्चूनर और wrangler के मुकाबले, वो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर रहेगा इंतजार। बात कर लें पीछे वाली साइड की तो फाइव सीटर गाड़ी ही ये आपको मिलती है। इसमें आपको सीट्स वीट्स जो है वो सेवन सीटर नहीं मिलने वाली हैं। बाकी यहाँ से ये चीज़ तो आप देख सकते हैं कि thar में भी आपको मिलती है। ओके, अभी मैं comparison करूँगा thar का, तो एक बार मैंने एक वीडियो बना दी थी thar और wrangler का comparison की, तो उसमें मुझे काफ़ी ज़्यादा हेट वेट जो है वो मिल गई थी। तो फिर मैंने सोचा यार क्या करना है, ज़्यादा हेट भी ज़रूरी नहीं है। और पीछे अगर इसको खोलते हैं एंड अगेन सीट्स नहीं है, दैट्स वाई इसमें आपको बूट स्पेस का जो अमाउंट है वो काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है। यहाँ पे इस पर कुछ सामान वगैरह रहता होगा, स्टेपनी तो जो है वो पीछे ही दी गई है। तो आई थिंक comparison मैंने आपको दोनों गाड़ियों का करके बता दिया है कि क्या फ़र्क है 50 लाख रुपए में और 80 लाख रुपए में। बाकी पीछे की लुक की हम बात करें तो offroad कमिटेड गाड़ी है। भी अप्रोच एंगल और डिपार्चर एंगल भी इसका जो है ज़्यादा रहता है उस गाड़ी के comparison में। जैसे इसकी देखो ये चीज़ ज़्यादा चौड़ी नहीं है बट उसकी काफ़ी ज़्यादा चौड़ी है। अब आ जाती है सबसे मेन चीज़ और वो है इन दोनों गाड़ियों का ओनरशिप रिव्यू। तो सबसे पहले गाड़ियों के ओनर से आपको मिलवाते हैं। ये हैं अमरदीप भैया। अमरदीप भैया क्या हाल चाल है? तो इनको आपने पहले भी हमारे चैनल पे बहुत बार देखा होगा। अब आपने हमारी ऑडियंस को बताना है कि जैसे आपके पास फॉर्च्यूनर भी है, फिर आपने wrangler पे ही क्यों अपग्रेड किया? जैसे ऑप्शन और भी बहुत सारे हैं और जैसे दोनों गाड़ियों में से आपको ज्यादा पसंद कौन सी है?
फॉर्चूनर तो होगी, चलो डेली रूटीन गाड़ी है, लोग ले रहे हैं वो है, मगर कोई आप बोलो कि ऑफ रोडिंग के लिए कोई इतनी कोई ये सक्षम गाड़ी नहीं है।
ठीक है, मतलब आप फॉर्च्यूनर को ऑफ रोडिंग के लिए मानते ही नहीं कैपेबल?
मुझे कार ही लगती है किस्म की, कोई इतनी नहीं है वो ऑफ रोडिंग गाड़ी।
ठीक है,
जो gypsy ज़्यादा बेटर है, लाइट वेट है, ज़्यादा है, बल्कि बहुत है ये।
ठीक है। तो जैसे ये दो गाड़ियां हैं आपके पास, तो आपको मतलब प्रेफरेबल कौन सी रहती है कि अगर आपको ज़्यादा टाइम मिले तो आप कौन सी गाड़ी चलाना ज़्यादा?
हाँ हाँ wrangler.
wrangler,
हाँ wrangler चलाओ अगर चला सकते हो तो, बहुत बेटर है।
ठीक है।
बॉडी रोल इसमें नहीं है गाड़ी में, और पकड़ ज़्यादा है, स्टेयरिंग क्या बात है, wrangler की कोई वो नहीं, मतलब wrangler wrangler है।
जैसे डिफेंडर भी आ जाती है जो और भी उस सेगमेंट की गाड़ी, तो फिर आपने wrangler ही क्यों चूज की?
wrangler की जो बॉडी डिज़ाइनिंग है ना, जिस तरह की इसको कहीं भी उतार दो, मतलब आपको एक मिनट भी झिझक नहीं होगी।
हाँ हाँ।
अब जहाँ डिफेंडर की बात आ जाती है, बोलते हैं जी बड़ी बड़ी ऑफ रोडिंग है ये वो है, मगर नहीं ले तो लोगे मगर लाइबिलिटी बना लोगे, खुल के चला नहीं पाओगे, उसमें सेंसर इशू है, ये है वो है, सर्विस कॉस्ट ज़्यादा है और इतना मज़ा भी नहीं है। मेरे नोन में है दो के पास नहीं। wrangler कंफर्ट भी है, लिटिल बिट लग्जरी भी है और गाड़ी की रोड प्रेजेंस भी बहुत बढ़िया है।
wrangler जो है अभी इसको कितना टाइम हुआ लिए हुए?
ये अभी हो गया कोई एक महीना,
और एक महीने में आपने लगभग ये कितनी चला दी है?
छः हज़ार कोई।
एक्सपीरियंस आपने भैया का सुन लिया, दोनों गाड़ियां इनके पास हैं, इन्होंने आपको क्लियरली बता दिया कि इनको ज़्यादा पसंदीदा गाड़ी कौन सी है और उम्मीद करते हैं आपके कुछ ना कुछ डाउट्स वाउट्स जो है वो क्लियर हुए होंगे और मज़ा आपको आया होगा। पॉइंट ऑफ व्यू जानना जो है वो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहता है, जैसे आपको ओनर का भी पॉइंट ऑफ व्यू मैंने दिखा दिया। तो बस ठीक है, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगेगी और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एंड वन मोर थिंग, अगर आप इन दोनों गाड़ियों का offroad comparison देखना चाहते हो then do let me know in the comment section. मिलते हैं आपसे फिर किसी नई वीडियो के साथ। Till then bye bye and take care and keep supporting. Bye bye.